हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल ऑनलाइन सिक्सन में मैट्स के इस सेशन में जो आज की जो क्लास होने वाली है वो एक बहुत इंट्रेस्टिड क्लास होने वाली है रोमांचक क्लास होने वाली है इसमें क्या है इसमें टोपिक है कलेंडर इसमें से एक question हर हर एक साल में जब भी आपने TED दिया होगा देखा होगा किस टाइप की question आते हैं तो आपको एक question इसमें से देखने को जरूर मिला होगा calendar ठीक है calendar आपका जो यह topic है simple सा topic है इसमें से 2 से 3 type के question बनते हैं कैसे यह तो वो दे देगा कि 8 March 2020 को कौन सा दिन था simple सा क्या कहिएगा कि 8 March 2020 को कौन सा दिन था पहला type का question दूसरे type का question कहिएगा कि आज मंगलवार है ठीक है आज से 65 दिन बाद कौन सा दिन होगा समझा गया दूसरा type पहला type क्या बताया कि simple सा दे देगा कि 12 March 2020 को कौन सा दिन था या दूसरा टाइप कहेगा कि आज सोमवार है या आज मंगलवार है और आज से 65 दिन बाद 66 दिन बाद या 62 दिन बाद कौन सा दिन होगा या थर्ड टाइप का कुशन आते है कि कौन सा कलेंडर वर्स रिपीट होगा मतलब 2003 का जो calendar है वो आगे कब repeat होगा same to same वो ही दिन वो ही तारिक वो अगले calendar में अगले कौन से सन में वो same calendar repeat होगा तो आपको तीन type के इसमें question देखने है तो तीन type के question देखने के लिए चलते है आज की वीडियो की तरब तो यह है calendar सबसे बड़ी बात यह है कि हमको इसमें कुछ ऐसा है तो है ने descriptive चीजे हमको discuss करनी है कि calendar क्या होता है सब को पता है कि calendar होता क्या है ठीक है अब हमको इसमें सबसे main चीज इसमें क्या है मैं एक word use करने वाला हूँ old days क्या यूज करूँगा old days मतलब इनको बोलते है अतिरिक्त दिन क्या बोलते है अतिरिक्त दिन तो मैं जब भी आपके सामने बोलू कि old days मतलब अतिरिक्त दिन होते क्या है तो मैं पहले आपको इसे समझाने की कोशिस करता हूँ की old days क्या होता है old days वे days होंगे जो एक complete week के बाद बची हुई संख्या होगी मतलब मालो मैंने कहे 10 दिन 10 दिन का मतलब क्या है हमारे पास एक सप्ता में 7 दिन होते मतलब हमारे पास इस 10 दिन में एक तो सप्ता है और प्लस 3 दिन है तो मतलब सप्ता हा कम्प्लीट सप्ता हा के अतिरिक्त जो दिन होगी मतलब कितने दिन बचे हमारे पास 3 दिन तो इन ही दिनों को मैं old days बोलने वालो ठीक है समझा गया old days क्या होते है old days होते है एक complete week के बाद जो दिन बचेंगे उसको हम old days बोलने वाले है ठीक है बार बार ये word repeat होगा तो आपको याद रखना है कि old days क्या होते है old days होते है कि मतलब एक सप्ताहा से अलग जो दिन बचेंगे उसको क्या कहेंगे उसको कहेंगे old days ठीक है अब चलते है पहला अब हमारे पास एक होता है leap year क्या होता है leap year जिसको हम leap verse बोलते है ठीक है भई अभी मैंने आपको बताया कि old days क्या होगे old days where days होंगे जिसमें एक सप्ताहा की अतिरिक कुछ भी दिन होगे उनको old days कहने वाले अब हम चलते है leap year की तरफ को अब leap year क्या होता है leap year वो सन होता है जो 4 से divide हो जाएगा 4 से complete जो divide होता है इसको leap year बोलते है मतलब जैसे मालो मैंने लिखा 16-16 तो ये complete 4 से divide हो रहा है तो इसका मतलब ये एक leap year है 1820 में लिख देता हूँ तो क्या ये 4 से divide है divide है तो इसका मतलब ये 4 से divide हो रहा है तो ये भी एक leap year है मैं लिखता हूँ 1940 क्या ये 4 से divide है हाँ divide है मैं लिखता हूँ 2000 क्या ये 4 से divide है हाँ divide है मैं लिखता हूँ 2012 या 2020 क्या ये सभी year 4 से divide है हाँ divide है तो इसका मतलब ये होते है लीपियर और ये लीपियर क्या होता है लीपियर वो वर्स होता है जिसमें एक दिन एक्स्ट्रा मतलब उसमें फरवरी एक दिन एक्स्ट्रा होती है जो साधारन जो नॉर्मल वर्स होता है हमारा साधारन वर्स होता है उसमें 365 दिन होते है जिसमें जो फरवरी होती है वो 28 दिन की होती है लेकिन लीपियर में 39 दिन की फरवरी होती है ठीक है 39 दिन बढ़ जाता है तो उसमें 366 दिन हमारे हो जाते है तो लीपियर हमको समझना है लीपियर वो साल होता है जो मतलब जिस साल को हम 4 से complete डिवाइड कर सकते है वो लीपियर होता है तो आपको समझना है कि leap year क्या है leap year वो year है जो completely 4 से divide हो जाएगा मैं बात करता हूँ एक साधारन वर्स की एक साधारन वर्स जो होगा एक simple जो वर्स होगा उसमें हमारे पास 365 दिन होगे 365 ही तो दिन होगे मैंने क्या बताया एक साधारन वर्स में होते है 365 दिन और एक leap वर्स में जो होते है वो होते है 366 दिन कितने होते है 366 दिन अब मैं साधारन वर्स की अदि में बात करूँ तो साधारन वर्स में हमारे कितने सपता हो सकते है हमारे 52 सपता होंगे 52 सपता होंगे और प्लस एक दिन एक्स्ट्रा होगा ठीक है? एक दिन एक्स्ट्रा होगा मतलब हमारा जो simple verse होगा 365 दिन वाला उसमें हमारे 12, sorry बावन सप्ता होगे प्लस एक दिन होगा क्या होगा एक दिन इसका मतलब है कि कहीं साधारन verse आ गया वाई ये complete 52 है तो इसके order days जो होंगे वो तो कितने होंगे 0 ही हो जाएंगे ठीक है और सिर्फ एक दिन बचेगा मतलब हम कभी भी साधारन वर्स लेंगे तो उसके साथ एक की multiply करने वाले है इसी तरीके से अब ये 366 दिन है तो इसका मतलब 52 सपताहा प्लस दो दिन तो इसमें order days कितने आगे? दो कितने आगे? दो तो आपको समझ आ गया कि एक साधारन वर्स में order day कितने है? एक एक leap year में order day है कितने? दो अब चलते है next next चलते है so verse अब direct so verse की तरफ को चलेंगे क्यों अब 2021 है तो direct बड़ी संख्याएगी बड़ा सन आएगा तो so verse यदि मैं so verse की मैं बात करूँ तो so verse में कितने leap year आ सकते बतो? सो verse में कितने leap year आ सकते? भई यह हर एक चार साल के बाद leap year आता है तो इसका मतलब 24 की मैं यदि 4 मैं करूँ मल्टिपलाई तो 96 24 का छाण में मतलब हमारे पास 24 leap year आ सकते है भई अब मैं इसमें 4 जोड़ूँगा तो पूरे 100 हो जाएंगे पूरे 100 हो जाएंगे मतलब तो इसका मतलब 100 verse में हमारे पास कितने complete क्या होंगे? भई हम 100 verse की मैं बात कर रहा हूँ तो इसमें क्या हो जाएंगे? इसमें हो जाएंगे 24 leap year हो जाएंगे ठीक है? 24 leap year मतलब 24 तो होंगे leap verse और प्लस अब 100 में से 24 को जब घटाओंगे तो कितने बचेंगे? बताओ 76 मतलब 76 कितने हो जाएंगे? साधारन वर्स हो जाएंगे साधारन वर्स अब मैंने क्या बताया? 24 है यदि leap year है तो उसका जो ओर डेज है 2 है मतलब 24 गुना 2 और प्लस 6 गुना 2 है तो 1 है तो 1 की multiply करो या न करो ये की बात है तो कितना आ गया? 24 दुनी 48 प्लस 6 अबतलब सेविन से तो डिवाइड बावन सपताहा मैंने लिखे है तो इसका मतलब 7 की गुना ये तो की है? तो हम इसको किस से डिवाइड करेंगे? 7 से तो बताओ 7 से डिवाइड करने के बाद क्या आएगा? 7 कम 7 5 54 होगे और 7 कितना? 7 सती 99 मतलब इसको डिवाइड करने के बाद हमारे पास जो सेस बचा है वो 5 दिन बचा है मतलब कभी भी 100 वर्स की यदि बात आती है तो उसमें कितने ओड़ डेज होंगे? 100 अब देखो एक लिष्ट बनाते है उससे आपको समझाएगा कि इन ओड़ डेज की कहां जरूरत पढ़ने वाली है ठीक है? एक छोटी सी वो बना लेते है भाई मालो मैंने कहा एक साधारन वर्स ठीक है? मैंने लिखा एक साधारन वर्स और उपर लिख देता हूँ मैं ओड़ डेज मतलब अतिरिक्त दिन मैं बात करता हूँ एक लीप वर्स एक लीप वर्स की यदि मैं बात करता हूँ तो साधारन वर्स और डेज मतलब अतिरिक्त दिन होंगे दो यदि मैं सो वर्स की बात करता हूँ तो उसमें और डेज होंगे पांच कितने होंगे? पांच यदि मैं दो सो वर्स की यदि मैं बात करता हूँ तो उसमें ओर डेज होंगे तीन कितने होंगे तीन यदि मैं तीन सो वर्स की यदि मैं बात करता हूँ तो उसमें ओर डेज होगा वन ठीक है? और यदि मैं चार सो वर्स की यदि मैं बात करूँ यह इसी तरीके से निकलेगे जीरो किस तरीके से जिस तरीके से मैंने अभी 100 वर्स का निकाल के दिखाया ना 5 दिन आए है 5 extra days मैं लो 8 days आए है इसी तरीके से आएगे कि 200 में कितने leap year plus कितने साधारण वर्स leap year है तो multiply 2 की साधारण है तो 1 की तो आपको यह चीज याद रखनी है कुछ याद रखो या मत रखो आपको तो यह याद रखनी है कि old days होंगे जो simple वर्स जो होगा उसमें 1 होगा जो leap year होगा उसमें 2 होगे ठीक है 100 वर्स है तो उसमें 5 होगे और 200 है तो 3 होगे 300 है तो 1 होगा 400 है तो 0 होगा अब यह देखे जैसे मैंने 400 को 0 लिखा अब 400 के multiple में जितने भी चलेंगे उनके odd days हमेशा 0 होते चलेंगे कैसे 400 800 1200 1600 2000 ठीक है ठीक है इस तरीके से 2400 इस तरीके से जो है अभी 2000 चल रहा है तो इसका मतलब जो question आपके आने वाले है यहीं तक आएंगे 2000 तक ही ठीक है तो simple सा आपको याद रखने 2000 के अलावा जो बचे उसको solve करने 2000 के तो लीपेर जीरो होई गई ठीक है अब दिन को याद रखना है मतलब जो दिन है हमको नू भी तो पता लगना चाहिए ना कि अब हमको नू पता लग गया कि one or days आ गया ठीक है तो one or days बे कौन सा दिन बैठता है भई हमको दिन हमें तो दिन पता करना है तो मैं एक तरब लिखता हूँ दिन ठीक है एक तरब लिखता हूँ दिन और एक तरब लिखता हूँ odd days मतलब question को solve करने के बाद यदि आपके पास zero odd days आ गए तो आपका दिन होगा क्या Sunday क्या होगा Sunday यदि odd days आपका one हो गया तो हो जाएगा Monday two होगा तो हो जाएगा Tuesday four है तो Thursday five है तो Friday और six है तो Saturday तो आपको simple सी यह चीज़ याद रखनी है यदि question के अंदर solve होने के बाद बस बार-बार में repeat कर रहा हूँ odd days पूरे question को solve करने के बाद यदि आपके पास इन में से एक ही संख्या आएगी इन में से एक संख्या से ले आएगी क्यों हम उस संख्या को साथ से divide करने वाले है ठीक है जब हम साथ का multiple लेंगे तो वो छोटी संख्या आएगी तो zero से लेके six के बीच में दि कोई सी भी संख्या आ जाती है तो zero आ गया तो sunday होगा one आ गया तो monday होगा two आ गया तो Tuesday होगा three आ गया तो venus day होगा four आ गया तो thursday five आ गया तो friday और six आ गया तो Saturday तो आपको ये याद रखने वाले है आपको ये चीज याद रखनी है कि कौन सा odd days है और कौन सा दिन होगा मतला यदि zero होगा तो sunday one होगा तो monday two होगा तो Tuesday और इधर याद रखना है क्या इधर याद रखना है कि साधरन वर् दो सो वर्स होगे तो पांच दो सो वर्स होगे तो तीन तीन सो वर्स होगे तो एक और चार सो वर्स होगे तो जीरो ठीक है चलो अब चलते हैं इसके कोश्चन की तरह को अब इसके कैसे आने वाले हैं ठीक है अब इसके हम कोश्चन देख लेते हैं पहला कोश्चन में को कौन सा दिन था कोशन इस तरीके के आने वाले है 8 मार्च 2012 को कौन सा दिन है ठीक है मैं आपको एक चीज और बोना चाहूँगा इसका एक सोटकट तरीका भी है जिसमें आपको सेंचुरी याद रखनी पड़ती है बट उसमें आप कनफ्यूज हो जाओगी जीरो कहाँगा वन कहाँगा टू कहाँगा तो आप एक्जाम में उसको गलती ये चांसिस बढ़ जाते है तो आपको वो तरीका बिल्कुल याद नहीं रखना न उससे ट्राई करना क्यों एक कॉश्चन के लिए काफी मतलब गलत भी हो सकते है तो आपका कॉश्चन वो गलत हो जाएगा ठीक है हमको ओट डेज के अकोर्डिंग करना है अब मैंने कहा कि 8 मार्ट 2012 का कौन सा दिन होगा अब मुझे एक बात बताओ मैंने अभी बताए है जो 400 के जो मिल्टिपल है उसके ओट डेज जीरो होगी मतलब 400 के मल्टिपल में मैं 2000 तक पहुँच गया तो 2000 तक पहुँच गया तो इसका मतलब ओट डेज होगे जीरो मतलब 2000 तक तो हमको कुछ करना ही नहीं है भई मैंने बताए था थाना कि 400 वर्स जो है जीरो है तो 400 की मल्टिपल यदि मैं 5 में करूँ तो 2000 आ जाएगा तो 2000 तक का मतलब मुझे क्या है 2000 तक के तो ओट डेज मुझे देखने नहीं हो तो जीरो होगे अब देखें अब ये 2012 की बात कर रहे है 2012 की बात कर रहे है तो मतलब 11 वर्स तो पूरे है उसके अलावा एक जनवरी 2012 से 8 मार्च तक के दिन हमको देखने बाई 11 वर्स तो हमारे पूरे है बाई 11 वर्स तो पूरे है बाई मैंने क्या लिखा 8 मार्च 2012 2000 तक के तो ओट डेज होगे जीरो अब चलते हैं इस से आगे 2000 से आगे तो हमारे पास 11 वर्स तो हो जाएंगे कम्प्लीट बाई 11 वर्स तो पूरे कम्प्लीट होगे 12 वर्स में जनवरी पूरी फरवरी पूरी और मार्च के सिर्फ 8 दिन यही तो है अब मुझे बताओ अब मैं यदि इसको सॉल करूँ तो 11 वर्स है 11 वर्स है तो इस 11 वर्स में लीपियर कितने हो सकते 4 और 4 आठ मतलब 2000 जीरो है तो एक तो 2004 में लीपियर होगा और एक 2008 में लीपियर होगा मतलब 2 लीपियर होगे मतलब मेरे पास 2 तो लीपियर होगे प्लस 9 सिंपलियर होगे सिंपल सी बात है वह ग्यारा टोटल है तो ग्यारा में से जब दो लीप एर होगे तो नो सिंपल एर होंगे मैंने क्या बता है था कि लीप एर होगे तो दो की मल्टिप्लाई सिंपल होगे तो एक की मल्टिप्लाई तो यह कितना है 2 दूनी 4 रूनो 13 कितना आगया 13 जब हम इसको 7 से डिवाइड करेंगे तो 7 एकम 7 6 remaining कितना बचा 6 मतलब old days जो हमारे आए है वो आए है 6 किसको सोल करके 11 वर्स को सोल करने के बाद आए है हमारे पास 6 अब इतना तो हमारा सोल हो गया 11 वर्स अब इतना बचा है बस अब मुझे बताओ जनवरी में 30 दिन होते है क्या जनवरी में कितने होगे 30 दिन होगे अब 2 हजार है ये 2 हजार बारा की बात कर रहे ہے घ्यान से देखना यहीं कोश्ण गलत होता है 2 हजार बारा की बात कर रहे है तो वो एक लीपियर है भाई 2012 तो लीपियर है लीपियर है तो फरवरी कितने की होगी 29 की होगी और प्लस आठ दिनी ही होगी बताओ जोडने के बाद कितना आ गया भाई तीन दो पांच रेक छें 68 आ गया और 68 को जब मैं साथ से डिवाइड करूगा तो साथ नम तरेसट पांच ओट डेज यहां से बचे है और छें यह बचे है छें और पांच ग्यारा और ग्यारा को जब मैं साथ से डिवाइड करूगा फाइनली जो मेरे पास ओट डेज आए है वो चार आए है चार आए है तो इसका मतलब दिन कौन सा होगा बरस पतिवार ठीक है तो सिंपल स है तो ये था आपका कोश्चन नमबर वन जिसमें मैंने आपको समझाने की कोशिस करिए कि यदि दो हजाद सिंपल सा याद रखना है चार सो के यदि मल्टिपल में है तो उसकी वैल्ली हो तिंपल सा कोश्चन था फिंड게 नेक्स्ट कोश्चन दो के दिस्टसे ही और ये जो के समझना है कि किस तरीके से होने वाले सीमपल सा याद रखना है कि ओड डेज बस आपको अलग-अलग इसको तो दिखते जाना है कि इसमें से सॉल किया तो अब इतने बचे है इतने बचे है अब एक कोशन और देखते हैं एक कोशन कहा रहा है कि 26 जनवरी 1950 को भारत वर्स गनतंत्र दिवस हुआ मतलब भारत वर्स जो है गनतंत्र घोसित करता है तो वहे दिन सबताहा का कौन सा दिन था, मतलब कोश्चन है, कोश्चन क्या कह रहा है, 26 जनवरी 1950, क्या कह रहा है, अब हमको इसका निकालना है, ठीक है, किसका निकालना है, हमको निकालना है, 26 जनवरी 1950, इसका दिन निकालना है, अब बताओ कैसे होगा, अब ये देखो, 26 जनवरी 1950 तक निकालना है दिन अब ध्यान से इस कोश्चन को हम एक बार देखते हैं फिर आपका कोश्चन सारे सोलो हो जाएंगे अब देखो भाई मैंने 400 के मल्टीपल में यदि में बात करू तो 400 के मल्टीपल में 1600 तक हो सकता है क्या भाई 400 के मल्टीपल की यदि में बात करूँ तो 1600 चार सो और गुणा 4 1600 मतलब 1600 तक तक तो जो ओडेज है वो होगे जीरो अब 1950 है तो इसका मतलब हमको 300 लेने पड़ेगी 300 लेने पड़ेगी अब 300 में मैंने कितने ओडेज बताए थे 100 में तो मैंने 5 बताए थे 200 में मैंने 3 बताए थे और 300 में 1 बताए था ठीक है यही तो बताए था तो 300 में जो old days है, यह मैं यहां पर old days लिख रहा हूँ, तो जो अतिरिक्त दिन है, मतलब 1600 में तो zero हो गया, 300 में एक हो गया, मतलब अब गाड़ी आ गई हमारी कहां तक? 1900 तक, 1900 तक किया गई? अब हमको जाना है 1950, 1900 तो आ गई, 50 पर पहुँचना है, 50 पर पहुँचने का तब क्या है? भई, 99 वर्स तो हो जाएंगे, पूरे, 99 वर्स तो पूरे हो जाएंगे, और अग्य हो जाएगा, एक जनवरी से लेका, 26 जनवरी, तब मतलब 26 दिन वे बैठेंगे, अब बताओ, 99 वर्स की यदी में बात करूँ, तो इसमें कितने लीपियर हो सकते हैं, लीपियर हो सकते हैं, बारा चोक अड़तालिस, बारा गुना चार अड़तालिस, वो उननचस है, तो बारा चोक अड़तालिस, मतलब बारा तो लीपियर हो सकते हैं, तो 37 सिंपलियर होंगे क्या? बारा तो लीपियर होंगे, तो 37 कितने बचेगे? सिंपल, तो इसका मतलब ब 12 लीपियर है तो 2 की मल्टिप्लाई यो 37 तो 12 दूनी 24 और प्लस 37 कितना आ गया 7 और 4 11 3 2 5 और 1 6 61 61 61 को हमेशा किस से डिवाइड करना है 7 से तो 7 अठी 56 अब हमारे पास 5 ओर डेज ओर आ गये इसको सोल करके 59 दिन को सोल करने के बाद हमारे पास 5 O事 और आ गये ठीक है? अब हमको 26 दिन देखने है 26 दिन तो 26 दिन है इसको साथ से फिर डिवाइड करो तो साथ ये 21 21 है तो कितने बचे 5 पांच मतलब 5 O事 और आ गये इन तीनों को जोड़ेंगे तो ग्यारा ग्यारा को जब साथ से डिवाइड करेंगे तो चार अब फाइनली हमारे पास आया है चार और फाइनली हमारे पास चार आया है तो दिन क्या होगा? Thursday चार ओर डेज जो होंगे उसके सामने दिन क्या होगा? Thursday ठीक है? तो simple सा है आपको याद रखना है कि ओर डेज देखने हैं कि ओर डेज किस तरीके से हम ले रहे हैं simple सा बड़ी जल्दी से आपको solve करना है एक question और देखते हैं इसी type का एक question और ले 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 लेए ठीक है? फिर इसके next type की तरफ को चले हूँ इसमें कुछ नहीं आने वाला simple यही question आते है तो आपको और डेज याद रखने है और आपको यह देखना है question के अंदर पूछा क्या है? मतलब किस type का question है? simple सा यह दिन पूछे है या क्या पूछे है? ठीक है? एक question और देखते है question कहा रहा है कि 11 March 2012 11 March 2012 में कौन सा दिन होगा? बताओ कैसे होगा simple सा है मैंने क्या बताया? बहिए 2000 पर यदि तक बात पहुँच गई तो उसके ओट डेज आगे जीरो 400 गुना पांच 2000 अब मेरे पास मेरे पास 11 वर्स तो है complete प्लस और एक जनवरी से लेकर 11 March तक है 2012 की अब 11 वर्स है 11 वर्स है तो इसका मतलब 2 तो इसमें लीपियर होंगे और इसमें 9 सिंपल इयर होंगे ठीक है? तो 2 लीपियर होंगे तो 2 गुना 2 और प्लस 9 मतलब 4 और 9 13 जब 13 को 7 से डिवाइड करेंगे बचेंगे 6 मतलब इसमें हमारे ओडे 6 और एड होंगे ठीक है? तो इतना सोल हो गया अब चलते है जनवरी की तरफ को अब एक जनवरी है तो इसमें 31 दिन तो हो गए जनवरी के फिर 2012 है तो 29 दिन हो जाएंगे फरवरी के प्लस 11 तो कितना हो जाए? यह हो गया 60 और प्लस क्या? 11 71 तो 71 को जब 7 से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा? 7 63 7 63 63 70 1 1 बच गया तो यह आगया 1 1 आगया तो 6 7 पूरा आगया 7 जब 7 से डिवाइड करेंगे तो 0 1 7 से आगया 1 ठीक है? समझ आगया क्या हुआ है मतलब यह जब पूरा कटा है यह क्या है? अब 7 बटे 7 आगया तो इसका मतलब एक बार कटा है इसका मतलब जो हमको तो रिमेंडर देखना होता है क्या देखना होता है? रिमेंडर तो रिमेंडर आगया 0 और रिमेंडर जब 0 आगया तो answer क्या हो गया Sunday समझ में आ गया तो question आपको समझ में आया किस type से हो रहा है simple सा है आपको बस old days निकालना है जल्दी जल्दी से आपको यह करना है आपको याद रखना है 100 दिन 100 दिन है तो कितने old days रहेंगे 200 वरस है तो कितने old days दूसरे टाइप का question कहा रहा है कि आज मंगलवार है ठीक है आज जो है वो क्या है वो है Tuesday ठीक है आज क्या है Tuesday है तो वो कहा रहा है कि इसके 62 दिन बाद कौन सा दिन होगा बताओ क्या होगा किस तरीके से इसको solow करने वाले है इसके दो तरीके है करने की कैसे वही आज Tuesday है या तो हम इसे 62 को साथ से डिवाइड करे 62 से डिवाइड करे कितना आ जाएगा साथ अठी 56 56 मतलब 6 ओड़ डेज बच गए कितने बच गए 6 ओड़ डेज और 6 ओड़ डेज का मतलब कितना आ जाएगा बताओ इससे मंगल से 6 दिन आगे बढ़ो आगे बढ़ो पूरी एक साइकल साथ दिन की होती है तो पूरी एक साइकल साथ की होती है तो इसका मतलब वो दिन बैठेगा क्या Monday वह एक दिन कम कर दो Monday या तो इसको नो में मल्टिप्लाई करू तो 63 दिन बैठ गए मतलब जो आज मंगलवार है तो 63 दिन जो होगा वो मंगल होगा बैज जैसे आज है मालो आज डेट जो होगी जो भी आज डेट है मालो आज क्या है 20 तारिख है मालो 20 जनवरी है और 20 जनवरी का मंडे है तो इसका मतलब आगे 27 जनवरी का भी मंडे होगा साथ दिन के बाद तो इसी तरीके से जैसे आज मंगलवार है तो मतलब एक दिन में एक हफते में साथ दिन होते है तो इसका मतलब 63 जो दिन होगा वो भी Tuesday होगा और उसने पूछा है कितना 62 दिन तो एक दिन पीछे आजो मंगल होगा तो एक दिन पहले क्या होगा सोमवार होगा ठीक है चलो कोशन देखते हैं नेक्स्ट इसी टाइप का कोशन कह रहा है कि आज Friday है क्या है आज Friday है तो आज से 64 दिन बाद क्या होगा कौन सा दिन होगा बताओ क्या कैसे इसको सोल्व करें भाई साथ दिन होते हैं एक हफ़ते में साथ दिन होते हैं मैं यदि 11 की मल्टिप्लाई करूँ तो ये होगा सतंतर कितना होगा सतंतर मैं साथ दिन की मतलब सतंतर वाले दिन दिन होगा फ्राइडी तो इसका मतलब छेंतर पर क्या होगा पिछत्तर पर क्या होगा पीछे चलो यहां सुक्करवार है तो ब्रस्पत बुद्ध क्या हो जाएगा मंगल तो मतलब 24 दिन बाद क्या होगा मंगल होगा तो आपको क्या आद रखना एक साइकल बनानी है साइकल बनानी है साथ दिन है तो उसको मल्टिप्लाई करने है यह देखना है उसके एप्रोक्स आपको पहुचा दिना है ठीक है चलो अब लास्ट टाइप बचा है ठीक है इस टाइप का थे देखने को मिला है नास देखते हैं मैं मिकंव है कि द्चाहिए में से कोश्यन है ध्यान से सुनना लिकृत में से कि वह कह रहे हैं से किस वर्ध आप क्लेंडर किस वर्ध का क्लेंडर दो हजार तीन के कलेंडर जैसा है 2009 2010 2012 2014 कि ध्यान से समझना को ठीक है को ध्यान से समझना आपको एक कोश्चन हम देखने वाले आप बस इसी कोश्चन से आपको समझ आ जाएगा इसकी ट्रिक क्या है उसने यह का निमलिकित में से कौन सा वर्स ऐसा है जिसका जो कलेंडर होगा वो 2003 के जैसा होगा कुछ नहीं करना है इस टाइप कर दिक कोश्चन आ गया है आपको यहां पर एक सिमपल एर देखने को मिलेगा क्या देखने को मिलेगा chocolate पॉसिबिलिटी है ऐकन्फर्म नहीं कि मतलब い अजब एक यह आएगा जो आंज़ा नहींए पॉसिबिलिटी है कि क्या बोला है मैंने यहां पर एक simple year यदि आ जाता है तो आपको इसमें 11 एड़ करना है कितना एड़ करने है याद रखना है 11 एड़ करने के बाद आपने निकाल लिया कितना गया सन 2014 अब इस 2014 को ये देखना है कि ये लीपियर तो नहीं है यदि लीपियर नहीं है तो ये ही आंसर हो जाएगा किसी कारण ये लीपियर हो जाता लीपियर हो जाता मतलब कैसे यदि मैं बात करूँ तो कैसे अब मैं बात करता हूँ 2013 की ध्यान से समझना मैं बात करता हूँ 2013 की अब मैंने इसमें 11 एड़ करा तो 11 एड़ करने के बाद मेरे पास आ गया 2024 अब मैंने चेक करा कि यह लीपियर है हाँ वही यह लीपियर है तो फिर हम 2013 में 11 नहीं जोडेंगे सिर्फ 2013 में 6 एड़ कर देंगे तो आनसर आपका हो जाएगा 2019 मतलब कहने वाली बात यह सिंपल सी एक चीज़ देखनी है यदि आपका यह नॉर्मल एड़ दिया हुआ है क्या दिया हुआ है नॉर्मल एड़ तो नॉर्मल एड़ में हम 11 जोडेंगे 11 जोडने के बाद हम देखेंगे कि वही जोडने के बाद जो हमारा एर सन आया है वो लीपियर तो नहीं है यदि लीपियर आ गया तो उस 11 को न जोड के उस सन में हम सिर्फ 6 जोड देंगे और यदि लीपियर नहीं आया तो आंसर जो है वो ही आंसर होगा ठीक है ये चीज है सिर्फ इसी टाइप के कोशन आपके एक्जाम में आने वाले है तो ये कलेंडर के मैंने तीनों टाइप आपको बहुत अच्छे से समझाने की कोशिस की है एक दिन वाले एक बताया है कि आज ये दिन है तो 65 दिन बाद 70 दिन बाद कौन सा दिन होगा और तीसरा जिसमें आपको पूछा गया होगा कि बही 2003 जैसा कलेंडर कौन से वरसाएगा तो आपको ये कोशन तीनों टाइप के कोशन बहुत अच्छे से सॉल करने है और ये जो कलेंडर का जो टोपिक था वह यहीं पर समाप्त होता है इसके कोशन कर के देखिए प्रैक्टिस कोशन से कहीं बहुँर पर प्रिवियस ये कोशन पेपर उठा के देखिए इसी टाइप के कोशन आते हैं या नहीं आते हैं और यदि किसी टाइप की आपको प्रोब्लम होती है तो हमको कमेंट वोक्स में कमेंट करिए और हम जल्द से जल्द उसका सोलुशन प्रोवाइड करने की कोसिस करें तो फिर मुलाकात होगी आपसे एक वीडियो के साथ तब तक थेंक यू